सुवागत आप सभी का एक नई वीडियो सीरिज में मेरा नाम है हचपी सोलंकी हाल में केंद्रिय मंत्री मंदल की नियुक्त समीती ने भारत के सॉलिशीटर जनरल के रूम में तुसार महता की दोबारा नियुक्ती को मंजूरी दे दी है बताते चलें इसके साथ ही केंद्रिय मंत्री मंदल की नियुक्ती समीती ने भारत के 6 अतिरिक्त सोलिशीटर जनरल की पुनर नियुक्ती को भी मंजूरी दे दी है जैसा कि आप जानते हैं केंद्र सरकार द्वारा तुसार महता को 2018 में पहली वार सॉलिशीटर जनरल नियुक्त किया गया था ध्यान रहे सॉलिशीटर जनरल अटॉर्णी जनरल के बाद सबसे बरिष्ट कानूनी अधिकारी होता है यह कानूनी मामले में सरकार को सलह देता है अगर नियुक्त की बात करें तो प्रधान मंतरी की अध्यक्सता वाली केविनेट की नियुक्त समीती द्वारा तीन साल की अबदी के लिए की जाती है याद रहे सॉलिशीटर जनरल भारत के सर्वच कानूनी अधिकारी अटोर्णी जनरल के अधिन काम करते हैं वहीं अटोर्णी जनरल देश का सर्वच कानूनी अधिकारी है अटोर्णी जनरल की न्युकती सरकार की सलहा पर राष्टपती करता है अब कुछ सविधानिक प्राबधन करता है अनुछिद 88 के अनुसार महनयवादी संसत और राज्य विदान सवा की कर्रवाई में भाग ले सकता है लेकिन यह MP और MLA की तरह मतदान नहीं करेगा महनयवादी की सहता के लिए सॉलिशीटर जनरल और अतिरिक्त सॉलिशीटर जनरल होते हैं महनयवादी की योगिता सर्वुच नियाले के नयाधिस के समक्षोनी चाहिए या फिर वह किसी राज्य के उच्छ नियाले में 5 वर्स नयाधिस रहा हो या फिर 10 वर्स तक अधिवक् जबकि भारत के पहले महन्यावादी M.C. सीतलवाड थे जिनका कर्रायकाल सबसे लंबा था 1950 से 1963 तक ध्यान रखने योक्यों तथा है कि सॉलिसीटर जनरल और अतिरिक्त सॉलिसीटर जनरल के पद सामविधिक हैं ना कि सामविधानिक सॉलिसीटर जनरल के कर्तब्यों और विधि अधिकारी सेवसरते नियम 1987 में निरधारित किया गया है राज्यों में कानूनी सलहकार महाधिवक्ता है जो अनुछेद 165 के तहत राजजपाल द्वारा राजजसरकार की सलहा पर नियुक्त होता है